मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ ऐसी मेरा निवेदन है एक और बीमारी है जिसके लिए आप अपने घर में खुद इस्तेमाल करें दवा है वो आपको फिर्देग हाथ हुआ है और डॉक्टर ये कहता है कि आपको ब्लॉकेज है कभी वो 70% हो सकता है, कभी 80%, कभी 90%, कभी 99% और डॉक्टर आपको बार बार ये कहेगा आप ऑपरेशन करा लो, एंजियो प्लास्की करा लो, बाइपास करा लो मेरा निवेदन है कि आप इस चक्कर में नाफस हैं, क्योंकि एंजियो प्लास्की का एक भी उप्रेशन करने वाला डॉक्टर आपको ये गारंटी नहीं दे सकता कि दुबारा आपको हर्क अटेक नहीं आएगा बाइपास सरजरी का ओप्रेशन करने वाला कोई डॉक्टर ये गारंटी नहीं देगा कि आपको दुबारा अटेक नहीं आएगा कई बार तो ये देखा गया है कि सभेरे ओप्रेशन कराया, शाम को दुबारा अटेक फिर आदेगा और ये ओप्रेशन में होता क्या है वो आप ज़रा जान लें तो आपको खुद अन्लाजा लगेगा कि ये कितना फाल्त वो ओप्रेशन है एंजियो प्लास्टी में क्या करते हैं एक स्प्रिंग आपके हर्ट की आर्ट्रीज में डाली जाती है हिर्दय को रक्त देने वाली एक वाहिका है और हिर्दय से रक्त ले जाने वाली एक दूसरी वाहिका है हिर्दय का काम क्या है रक्त का लेना और देना हिर्दय शब्त संस्क्र्प का शब्द है और संस्क्र्प की दो धातों से मिलकर बनाए री एक संस्कृत धातु है जिसका मतलब होता है लेना और दय दूसरी संस्कृत धातु है जिसका मतलब है देना री दय लेना देना लेना देना लेना देना करे वो हिर्दय किस चीज का लेना देना करे रक्त का खून का तो हिर्दय रक्त लेता है और वापस आपको देता है तो रक्त ले जाने वाला जो रास्ता है इसमें कहीं रुकावट अगर आई तो उस रुकावट को ठीक करने के लिए डॉक्टर के पास कोई दवा तो है नहीं वो करता क्या है उस रुकावट में एक स्प्रिंग डाल देता ताकि रख्त ले जाने वादी ननी थोड़ी चौड़ी हो जाए और रख्त आसान उसे जा सके ये स्प्रिंग वही होती है जो बॉल पैंग में होती है आपने बॉल पैंग की स्प्रिंग देखी है उसी पर मेडिसिन का कोट करते हैं इस्टेनलेस स्टील से बनती है बॉल पैंग वाली ही स्प्रिंग है बस उसके उपर मेडिसिन का कोट है और आपको बहुत आश्यर लगेगा ये सुनकर कि ये स्प्रिंग 10 रुपए में बनती है और जब आपके हिर्दे में डाली जाती है तो डॉक्टर डेड़ से दो लाख रुपई का बिल बनाता है और कई डॉक्टर तो इतने बेईमान हैं कि इस इस्प्रिंग को बीच से काट के दो कर देते हैं और वो दो ओपरेशन का चार्ज आप से बसूब लेते हैं तीन लाख रुपई देता हैं मैंने दो इस्टंट डागे पाई और ये जो इस्प्रिंग डाली जाती है ये थोड़े दिन में बेकार हो जाती है क्योंकि जहां तक इस्प्रिंग पढ़ी हुई है वहां तक तो रक्त का प्रवाह ठीक है लेकिन स्प्रिंग के आगे और पीछे फिर रुकावट आ जाती है और ये स्प्रिंग पूरी बेकार हो जाती है तो आपको दुबारा ओप्रेशन कराना पड़ता है और दूसरी बार फिर डेड़ से तीन लाख रुपई खर्च होता है तो आप बोलोगे जी क्या करना चाहिए बात तो सीदी सी ये है कि आपके हिरगय के रक्त में रुकावट करने वाली जो टेंडेंसी है उसको खतम करिए ब्लड में एक टेंडेंसी होती है रक्त में एक टेंडेंसी होती है और उसके कारण रुकावट बढ़ती है कच्रा आ जाता है रक्त में तो वो टेंडेंसी खतम कर दीजे तो हमेशा के लिए आप ठीक रहें तो आप बुलेंगे फिर क्या करें इस रक्त की टेंडेंसी को खतम करना है कि रुकावट ना आए इसके लिए एलो पैथी के पास कोई इलाज नहीं है इसको विनम्रता पूरवक मैं आपसे कह रहा हूँ एक भी इलाज नहीं है उनके पास कि आपके रक्त में रुकावट ना आए मैं आपको एक सरलुधारन से ये समझाओ आपके घर के आगे पानी निकलने के लिए एक नाली बह रही है मानने के और इस नाली में कोई रुकावट आ गई तो क्या होने वाला है पानी इधर उधर से बहेगा तो आप क्या करेंगे आपसे अगर मैं पूछू कि आपके घर का गंदा पानी निकलने वाली नाली में रुकावट आ गई है अब इस रुकावट को आने के बाद आप क्या करोगे एक रास्ता है कि नाली तोड़कर दूसरी नाली बनवाओगे और दूसरा रास्ता है कि नाली में जो कच्रा फस गया है फज गया है इस कच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च अब आप पूछोगे जी क्या कच्रा है हमारे रक्त में जो रुकावट पैदा कर रहा है इसी कच्रे का नाम है कॉलेस्ट्रॉल आपके शरीर में जरूरत से ज़्यादा LDL मने लो डेंसिटी लिपो प्रोटीन और VLDL बढ़ गया है इसी ने आपके रक्त में रुकावट लाई है तो आप क्या करो LDL और VLDL को कम कर लो मने कच्रे की सफाई कर लो मने रक्त को शुद कर लो मने रक्त का शुद भी करन कर दो अब आप ये पूछो कि रक्त को शुद करना कच्रे को हटाना रख तुमे से इसके लिए आयरुवेद में क्या दवा है तो आयरुवेद की सबसे अच्छी दवा आपके घर में है उसका नामे घिया उसका नामे लौकी उसका नामे दूधी उसका नामे सोरेकाई उसका नामे कुंबडकाई उसका नाम है सोते काई अलग अलग भाशाओं में अलग अलग नाम है आपके पंजाबी में शायद धिया कहते हैं उसको हम लोग हिंबी में लौकी कहते हैं उसको मराठी में उसको दूदी कहते हैं गुजराती में भी उसको दूदी कहते हैं कन्नर में उसको सोरे काई कहते हैं, तमिल भाशा में उसको सोते काई कहते हैं, अलग-अलग भाशाओं में अलग-अलग नाम है इसके लौकी के, लौकी माने गिया, ये आपके घर में है, ये खून को सबसे तेजी से शुद्द करता है, और ये खून के सारे कच्रे को निकाल लेता है माने खून में जो कॉलेस्टरॉल बढ़ा है जो ट्राइगिलिस्राइट का बैलेंस खतम हुआ है उसको सबसे अच्छे तरीके से ठीक करने की ताकत इस लौकी में है गिया में है तो जिनको भी हिर्दय में तकलीफ है आप उनको बोलो ऑपरेशन ना कराएं यह का रस किया है ओपरेशन में तीन लाख रुपए क्यों बरबाद कर रहे हो यह के रस में 500 रुपए में ही आप ठीक हो जाओगे इससे ज्यादा खर्च नहीं होने वाला आपका अब आप बोलेंगे यह का रस कैसे निकालें यह का रस निकानने का तरीका है कि उसका छिलका ना उता रहें छिलके को साबुत रखें और रस निकालें यह के छोटे छोटे टुकडे करें मिकसर में जूसर में उसको क्रेश कर लें रस निकलाएगा अब इस रस में थोड़ा तुंसी पत्ता मिलाएं पीस कर थोड़ा धनिया पत्ता मिलाएं पीस कर थोड़ा तुदीना पत्ता म पिला दीजे अब आपका दवा तयार है इसको पीना है रोज सुबह खाली पेड़ खाली पेड़ पीने में कुछ तकलीफ हो तो खाना खाने के एक घंटे के बाद या नाश्टा करने के एक घंटे के बाद आप इसे ले सकते और इसको लगातार चार महीने आप पी लीजे तो आपका अगर 99 प्रतिशत तक ब्लॉकेज है वो भी निकली जाएगा बड़े आराम से निकली जाएगा आपका कॉलेस्टरोल ठीक हो जाएगा फ्राई गिलिसराइड्स ठीक हो जाएगे आपका हाई ब्लड प्रशर है वो एकदम सामान में हो जाएगा आपके शरीम में खू कि आप ये जो घीये का रस पिएंगे इस घीये के रस के साथ साथ रोज एक घंटे प्राणायाम कर लीजे तो और जल्दी ठीक हो जाएगा खाली घीये का रस पिएंगे चार से पांच महीने में ठीक होगा लेकिन प्राणायाम साथ में कर लेगे तो डेड़ दो महीने में ह हिर्दय आपका ठीक हो जाए प्राणायाम में सबसे ज़्यादा कपाल भाती और अनलोग मिलो ये दो प्राणायाम आपकर लीजे और इन प्राणायाम को सिखाने के लिए हमारी योग कशाएं यहां चलती हैं उसमें आप आजाएं सीख लीजे और फिर वही करिए दो महीने बाद आपके हिर्दय को चेक कर लीजे कि अभी दुरुस्त हो गया कि नहीं हो गया तो आप बुलोगे हिर्दय को चेक कैसे करेंगे डॉक्टर के पास तो जाना ही पड़ेगा एंजियोग्राफी तो करानी ही पड़ेगी एंजियोग्राफी करान की ज़रुरत नहीं है घर में ही आप चेक कर सकते हैं कि आपका हिर्दर ठीक हुआ या नहीं हुआ तो क्या करें इसके लिए बहुत सरन तरीका बताता आपके घर की सीडियों को चड़िए एक, दो, तीम, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस आराम से चड़ते जा रहे हैं अगर सीडिया और छट पर पहुँच गए तो समझ लीजे हिर्दर बिल्कुल ठीक है और जो सीडिया चड़ने में रुकावट आ रही है, सास फूल रही है, दम फूल रहा है आपको खड़ा होना पड़ता है, बैठना पड़ता है, तो समझ लो अभी भी ब्लॉकेज है और वो निकला नहीं है सीडिया चड़कर देख लो, सबसे आसान तरीका है हिर्दर को चेक करने को सीडिया सबके घर में, आप बच्चों की तरह से खट-कट-कट-कट सीडिया चड़ जाओं, तो समझना हिर्दर एक्दम सुरक्षित है और नहीं चड़ पा रहे हैं, तो फिर थोड़े दिन ये घिया का रस और पी लो दो महीने पिया और एक महीने पी लो, तीन महीने बाद फिर चेक कर लो और लगता है कि ठीक हो गया, तो रस बंद कर देना नहीं लगता है, तो फिर और एक महीने पी लेना इसमें मुश्किल तो कुछ नहीं, side effect कुछ नहीं है, expiridate भी नहीं है इसकी, और ये सस्ते से सस्ता आसानी से हर घर में उख लगते हैं। अब बहुत सारे लोगों को मैंने ये कहते सुना है, कि आजकल घिया का रस पीने में खत्रा है, क्योंकि उसमें injection लगा जेते हैं, oxytocin का injection लगा जेते हैं। तो मैं आपको इस तरीका बताता हूँ, कि घिया में injection लगा है या नहीं लगा है, इसकी पहचान आप कर लो, और ये पहचान आप खुद कर सकते हो, देखकर तो पहचान नहीं होगी, अगर आप घिया देखकर पहचान करोगे तो नहीं कर पाओगे। तरीका दूसरा बताता हूँ, गिया को हाथ में ले दो और नाखुन उसमें दबाओ, अगूठे का नाखुन उसमें दबाओ गिये में, अगर नाखुन आपका जल्दी से घुस गया अंदर, तो समझना गिया एकदम शुद है, और ये नाखुन अगर घुस नहीं रहा है, तो समझना गिया में इंजेक्शन लगा दिया, ये ऑक्सिटोसिन का इंजेक्शन जब गिया में लग जाता है, तो उसकी जो तवचा है वो बहुत कठोर हो जाती है, और उसमें नाखुन गुसना मुश्किल हो जाए, और जब तक गिये में इंजेक्शन नहीं लगा है, और शुद्ध गिया है वो आप घर में ले आओ और मेरा तो एक सुझाओ है गिया अपने घर में लगा लो आपके घर में छोटा सा गमला है ना उसमें ही गिया लग जाएगा क्योंकि गिये की जड़ कोई बहुत दूर तक नहीं जाती है ही जो हैना क्रीपर है बेल वाला फल है तो बेल वाले फल तो गमले में भी लग जाते हैं गमले में एक बीज लगाओ बेल बढ़ेगी और गिया मिल जाएगा मैंने बहुत लोगों की छट पर गिया लगवाया और एक बीज से 125 गिया आते हैं और उसके दो फाइदे हैं, छट पर गंबले में घिया लगा दो तो उसकी बेल पूरी छट पर फैल जाती है, तो सूरज का प्रकाश आपके घर को गरम भी नहीं करता और नीचे के तापमान में पांच दिगरी की कमी आ जाती है, मने घर भी ठंडा रहेगा और घिया का घिया शुद्ध मिलता रहेगा, टू इन वन है यह, बहुत घरों में हमने करके देखा है, बहुत अच्छे परणा, आप भी कर लो अपने घर में, और अगर कहीं कच्छी जमीन है घर में, थोड़ा बहुत आपके पास लॉन है, बगीचा है, तो उसमें लगा लोगी, दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें, फिल लाइक, कमेंट और शेयर करें, और हाँ, हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें